नमस्कार, मैं सेल बोकारो स्टील प्लांट की वीडियो समाचार पत्रिका बोकारो दर्पण के इस अंक में आपका स्वागत करती हूँ। आज के समाचार हैं। मानव संसाधन के ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग में दो दिवसीय सुरक्षा जागरूकता प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ। दिनांक 28 नवंबर को बोकारो इस्पात संयंत्र के ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग के कॉन्फ्रेंस हॉल-4 में दो दिवसीय सुरक्षा जागरूकता प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। ये कार्यक्रम 28 नवंबर से 29 नवंबर 2024 तक आयोजित किया जा रहा है, जिसमें संयंत्र के विभिन्न विभागों के 21 अधिकारी प्रतिभागी के रूप में शामिल हो रहे हैं। इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में मेसर्स ASK-EHS के द्वारा बी एस एल के प्रशिक्षित अधिकारी संकाय के रूप में अपनी भूमिका निभा रहे हैं। कार्यक्रम के उद्घाटन सत्र में मुख्य अतिथि के रूप में मुख्य महाप्रबंधक सुरक्षा एवं अग्निशमन सेवाएं श्री एस. सरतपे तथा विशिष्ट अतिथि महाप्रबंधक ज्ञानार्जन एवं विकास श्रीमती डी.आर. टोप्पो उपस्थित रहीं। ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग के श्री एस.के.डी. भौमिक, कनिय प्रबंधक ने सभी अतिथियों और प्रतिभागियों का स्वागत करते हुए प्रशिक्षण कार्यक्रम की रूपरेखा प्रस्तुत की। मुख्य महाप्रबंधक सुरक्षा एवं अग्निशमन सेवाएं श्री एस. सरतपे ने कार्यक्रम की औपचारिक उद्घाटन करते हुए प्रतिभागियों को सुरक्षा शपथ दिलाई और संयंत्र में सुरक्षा के महत्व को रेखांकित किया। उन्होंने प्रतिभागियों से कहा कि वे इस प्रशिक्षण में अर्जित ज्ञान को अपने सहकर्मियों के साथ साझा करें और इसे अपने कार्यस्थल पर लागू करें। महाप्रबंधक ज्ञानार्जन एवं विकास श्रीमती डी.आर. टोप्पो ने अपने संबोधन में प्रतिभागियों को संयंत्र में सुरक्षा के प्रति जागरूक रहने और संयंत्र में सुरक्षा को निरंतर सशक्त बनाने का आह्वान किया। कार्यक्रम में ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग के वरीय ऑपरेटिव श्री राकेश कुमार, श्री कौशलेंद्र प्रताप सिंह और इंस्ट्रक्टर श्री अर्जुन प्रसाद बाउरी का सराहनीय योगदान रहा। यह कार्यक्रम संयंत्र में सुरक्षा संस्कृति को सुदृढ़ करने और कर्मचारियों के बीच सुरक्षा जागरूकता बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इसी के साथ सेल बोकारो स्टील प्लांट की वीडियो पत्रिका बोकारो दर्पण का यह अंक यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।